Hello friends, welcome to weekly analysis of USDINR। और साथ में हम लोग EURINR का भी एनालिसिस कर लेंगे। और उसके पहले जो है हम लोग आज के ट्रेडिंग सेशन में क्या-क्या हुआ एक बार देख लेते हैं। तो दोस्तों आज का जो ट्रेडिंग सेशन था स्टार्टिंग में थोड़ा वॉलेटाइल था और उसके बाद जो है मार्केट कंटिन्यूअसली अप मूव करता रहा और मार्केट जो है 82.75 के ऊपर भी गया, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया और क्लोजिंग था 82.71 के पास। और कल के डेली एनालिसिस के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि अगर मार्केट जो है 82.60 के ऊपर रहता है तब जो हम लोग बाय साइड एक्टिवेट करेंगे और 82.65 था हम लोगों का फर्स्ट टारगेट, 82.70 था हम लोगों का सेकेंड टारगेट, 82.75 था हम लोगों का थर्ड टारगेट और उसके बाद हम लोगों का 82.80, 82.89, 83 तक हम लोगों का अपसाइड का टारगेट था। लेकिन 82.75 के ऊपर जो है मार्केट ज़्यादा समय सस्टेन नहीं कर पाया और मार्केट जो है नीचे आकर 82.71 के पास क्लोज हुआ। तो उसी हिसाब से जो हम लोगों को आज जो है 10 पैसे का गेन हुआ, क्योंकि हम लोगों ने जो है बाइंग 82.65 से स्टार्ट किया, उसके पहले कंफर्मेशन कैंडल नहीं बन रहा था और उसी हिसाब से जो हम लोगों को 10 पैसा आज के ट्रेडिंग सेशन में प्रॉफिट हुआ, विच मीन्स हम लोग को जो है आज 5% आर ओ आई मिला। तो आज का ट्रेडिंग सेशन बहुत ही अच्छा गया और अभी जो है हम लोग नेक्स्ट वीक के लिए ट्रेड प्लान कर लेते हैं। तो दोस्तों लास्ट वीक को जो है हम लोगों ने दो ऑप्शन सेलिंग का स्ट्रेटेजी तैयार किया था, एक था मंथली एक्सपायरी के लिए और एक था आज के दिन के एक्सपायरी के लिए। मंथली एक्सपायरी के लिए हम लोगों ने 83.25 का सी सेल और 83.25, 83.50 का सी बाय करके हेज करके ऑप्शन सेलिंग का स्ट्रेटेजी तैयार किया था, जो अच्छा रहा और हम लोग को जो है पूरा प्रॉफिट मिला। और आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए, आज के एक्सपायरी के लिए जो है हम लोगों ने 83.50 का सी सेल और 83.75 का सी बाय करके हेज करके आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए जो है हम लोगों ने ऑप्शन सेलिंग का स्ट्रेटेजी किया था और वो भी पूरा परफेक्ट रहा। तो आज जो है हम लोग को ऑप्शन सेलिंग का भी प्रॉफिट मिला। और अभी जो है हम लोग नेक्स्ट वीक के लिए स्ट्रेटेजी तैयार कर लेते हैं। तो दोस्तों मार्केट जो है रेंज बाउंड है, बहुत दिनों से जो है मार्केट एक ही रेंज के अंदर घूम रहा है। 82.60 और 82.80 के रेंज के अंदर जो है मार्केट बहुत दिनों से घूम रहा है। 82.80 के ऊपर जो है 82.89 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर 83 एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, 83 के ऊपर 83.08 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर 83.15 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, 83.15 के ऊपर जो है 83.21 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो अपसाइड में जो है बहुत सारा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और डाउन साइड में जो है 82.50, 82.60 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है। 82.50 के नीचे 82.40 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, 82.40 के नीचे 82 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और 82 के नीचे 81.70 एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो हम लोग का जो है 81.70 है डाउन साइड का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और 83.21 है अप साइड का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस। तो हम लोग प्लानिंग कर सकते हैं कि मार्केट जो है नेक्स्ट वीक तक जो है इसी रेंज के अंदर रह सकता है और उसी हिसाब से जो हम लोग जो है ऑप्शन सेलिंग का स्ट्रेटेजी तैयार कर लेते हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने अभी प्लानिंग किया है कि मार्केट जो है 83.21 के अंदर रह सकता है, उसी हिसाब से जो है अभी हम लोग नेक्स्ट वीक के लिए ऑप्शन सेलिंग का स्ट्रेटेजी बना लेंगे और उसके लिए जो है हम लोग जो है 83.50 का कॉल सेल कर देंगे और इक्वल क्वांटिटी का जो है हम लोग 83.75 का कॉल बाय करके उसको हैच कर देंगे। तो इसका यह मतलब है कि हम लोग एंटिसिपेट कर रहे हैं कि मार्केट जो है 83.50 या उसके ऊपर नहीं जाएगा और अगर मार्केट जो है उसके रेंज में जाता है तब जो हम लोग इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं। और डेली एनालिसिस के वीडियो में जो है अगर मार्केट उस रेंज में जाता है तो मैं डेली एनालिसिस के वीडियो में आप लोगों के साथ स्ट्रेटेजी शेयर कर दूंगा। और हम जो है हम लोग EURINR का वीकली एनालिसिस कर लेते हैं। तो दोस्तों आज का जो क्लोजिंग था इंडियन टाइम के अनुसार वो 82.60 के पास था और हम लोग देख सकते हैं कि 89 जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, 89 के नीचे 88.50 भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, 92 है बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस और 92 के ऊपर है 92.50 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस। और अभी जो है प्राइस 89.68 के पास है। तो नेक्स्ट वीक को जो है अगर प्राइस जो है हम लोग को 89.50 और 89 के रेंज में मिलता है तब जो है हम लोग बाय कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीक को जो है 90.50 होने वाला है हम लोग का फर्स्ट टारगेट, 91 होने वाला है हम लोग का सेकेंड टारगेट, 91.50 होने वाला है हम लोग का थर्ड टारगेट, 92 होने वाला है हम लोग का फोर्थ टारगेट और हम लोग जो है 92.50 तक का लेवल नेक्स्ट वीक तक हम लोग टारगेट कर सकते हैं।
तो ये रहा हम लोग का EURINR का वीकली एनालिसिस। सितंबर महीने के सेकेंड वीक को जो है इंटरेस्टरेthike को लेकर यूरोजोन का डिसीजन आने वाला है और उससे पहले जो है मार्केट इसी रेंज के अंदर रह सकता है। तो ये रहा complete analysis of USDINR and EURINR। आशा करता हूँ कि EURINR और USDINR का वीकली एनालिसिस जो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.